आप सभी लोग जब भी पप्पू यादव का नाम सुनते होंगे तो आपके मन में कई छवि उनकी उभर कर आती होगी। एक छवि आप लोग देखते होंगे कि जब भी बिहार में कोई भी समस्या आती है, बाढ़ की समस्या हो या फिर आप देखिए कोरोना महामारी की समस्या हो, तो मदद में सबसे पहले आप देखेंगे पप्पू यादव आपको दिखाई देंगे। एक तरह से आप कह सकते हैं कि गरीबों के मसीहा के रूप में आप लोग पप्पू यादव को देखते हैं। और बिहार से आप लोग अगर संबंध रखते होंगे तो आप बेहतर इनके बारे में जानते भी होंगे। दूसरी छवि आप देखते होंगे कि ये राजनीति में काफ़ी अच्छा खास स्थान रखते हैं। और तीसरी छवि आप देखते हैं कि बाहुबली भी एक समय ये रहे हैं, तो ये भी आपके मन में छवि बनी रहती है। और सबसे जरूरी जो दिलचस्प इनकी छवि है वो है इनकी लव स्टोरी के कारण, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि इनकी लव स्टोरी किसी फिल्म की दुनिया, फिल्मी दुनिया से कम नहीं रही है। तो आज हम लोग एक सामान्य जानकारी पप्पू यादव के बारे में जान लेंगे, ठीक है, जिससे आप लोगों को क्या होगा कि एक इनके बारे में आप लोग सामान्य जानकारी तो रख पाएंगे। और एक बात हमेशा याद रखिए, कई लोग पप्पू यादव के विरोधी होंगे, कई आप में से सपोर्टर भी होंगे। तो मैं हमेशा बोला हूँ आप लोगों से कि कोई दूध का धुला नहीं है नेता इस समय, फिर चाहे आप लोग बीजेपी से संबंध रखते हो, कांग्रेस से रखते हो, सपा, बीएसपी, किसी भी पार्टी से। आज के नेताओं की तुलना आप लोग उस समय के नेताओं से नहीं कर सकते हैं आज़ादी के। आज जो पार्टियां कहती हैं ना कि हम इस नेता की विचारधारा पर चलते हैं, असल में उनका उस विचारधारा से कोई लेना देना नहीं होता है, समझ रहे हैं? तो आज क्या बैकग्राउंड है, आज कैसा काम किया जा रहा है, ये मायने रखता है। और आज अगर अं-, अंतरात्मा की मन से अगर कोई बोलता है, आवाज़ सुन के बोलता है, तो मुझे नहीं लगता कि कोई बोलेगा कि पप्पू यादव गलत काम करता है, लोगों की मदद नहीं करता है। अब देखिए, जो अपनी अंतरात्मा की आवाज़ के विरुद्ध जाकर बोलता हो वो बोल सकता है, कुछ भी बोल सकता है, उसके लिए सब कुछ आसान रहता है, ठीक है। और वो जिसका भी भक्त हो, जो भी हो, उसका भी, वो भी दूध का कोई धुला हुआ नहीं है। और आज कह सकते हैं आप लोग, देश की विडंबना ये बन चुकी है कि जब तक आप दो चार इस तरह की हत्याएं नहीं करते या आप लोग अपराध नहीं करते, संगीन अपराध, तब तक आप अच्छे नेता बन ही नहीं सकते हैं, राजनीति में अपनी पहचान बना ही नहीं सकते हैं। ये आज के देश की, मतलब हमारे देश की सच्चाई बन चुकी है। उसका परिणाम भी आप लोग भुगतते हैं। आज भी आप लोग देख लीजिए, सांसद में उठा के, संसद में उठा के देख लीजिए, या अपने यहाँ विधायकों को देख लीजिए, आधे से अधिक आप लोगों को दागी मिलेंगे, जिन पर या तो बलात्कार के केस लगे होंगे या हत्याओं के या डकैती के। और आप उनसे उम्मीद क्या कर सकते हैं?
आज के नेताओं से आप लोग पंडित जवाहरलाल नेहरू, भीमराव अंबेडकर साहब या आप सरदार वल्लभ भाई पटेल या लाल बहादुर शास्त्री जैसी उम्मीद नहीं रख सकते और वो ना ही आपकी उम्मीदों पर खरा उतरेंगे आज के नेता, ठीक है। तो पप्पू यादव के बारे में अगर हम लोग एक सामान्य जानकारी की बात करें तो देख लीजिए इनकी पिक्चर है। और इनके अगर नाम की बात करें तो आप लोग सामान्य तौर पर इन्हें पप्पू यादव के नाम से जानते हैं, लेकिन असल में इनका नाम है राजेश रंजन। राजेश रंजन। इनकी अगर हम लोग जन्म तिथि की बात करें तो 24 दिसंबर 1967 को इनका जन्म होता है। कहाँ होता है इनका जन्म? पूर्णिया, बिहार में। एक बार आप लोग बिहार को भी देख लीजिए, ये हमारी प्यारी पृथ्वी है। इसमें आप देखेंगे एशिया में हमारा प्यारा देश है। और अपने पड़ोसियों को देख लीजिए, ये श्रीलंका, म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान। इसमें आप देखेंगे तो बिहार आपको यहाँ देखने को मिलेगा। यहाँ आप अच्छे से देख सकते हैं, देखिए ये है बिहार। और इससे लगे इसकी राजधानी पटना है, ये भी आप लोग याद रखिए। और इसकी स्थापना की बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कि बिहार राज्य तो बिहार नाम का कोई एक तरह से प्रांत तो बहुत पहले से रहा है, लेकिन बिहार को एक राज्य का दर्जा मिला था 26 जनवरी 1950 को। इसकी राजधानी पटना देख ही रहे हैं। इससे लगे हुए राज्यों की बात करें तो उत्तर प्रदेश हो गया, झारखंड और पश्चिम बंगाल। अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करें तो इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। और इतनी बुरी स्थिति आपकी नहीं होनी चाहिए मुझे लगता है, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है किस राज्य की किस राज्य से सीमा लगती है या अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसकी किस राज्य देश से लगती है। सामान्यतः आपकी परीक्षाओं में इस तरह के क्वेश्चंस कई बार पूछे जा चुके हैं। और यहाँ अगर हम लोग विधानसभा सीटों की बात करें तो 243 सीटें देखने को मिलेंगी और विधान परिषद भी यहाँ है तो 75 सीटें देखने को मिलेगी विधान परिषद में। और राज्यसभा में आपकी 16 सीटें हैं और लोकसभा में 40 सीटें हैं, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। वापस चलते हैं हम लोग पप्पू यादव पर। तो इनके पिता का नाम बात करें तो हम लोग श्री चंद नारायण प्रसाद यादव इनका इनके पिता का नाम था। और याद रखिए जमींदार परिवार से नाता रखते हैं, ठीक है। इनके परिवार के पास एक तरह से आप कह सकते हैं कि भारी जमीन रही होगी, जिसे आप लोग जमींदार बोला करते थे। और इनकी अगर माता जी की बात करें तो श्रीमती शांति प्रिया इनकी माता जी रही हैं। और पत्नी की बात करें तो रंजीता रंजन, ये आपको मालूम होगा कि पूर्णिया से पूर्व सांसद भी रही हैं और कांग्रेस से पार्टी से भी जुड़ी रही हैं, ठीक है। तो ये इनका मतलब जिससे इन्हें प्यार हुआ था वही है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इसमें आप देखेंगे रंजीत रंजन भी बोलते हैं। इनके एक बेटा है और एक बेटी है। बेटा का नाम सार्थक रंजन है जो क्रिकेटर हैं, और बेटी का नाम है प्रकृति रंजन। ठीक है, अगर इनकी शिक्षा की बात करें तो काफ़ी पढ़े लिखे भी हैं। इनकी शुरुआत की शिक्षा की बात करें तो सुपौल के आनंद मार्ग स्कूल में होती है। उसके बाद इन्होंने मधेपुरा के बी एन मंडल विश्वविद्यालय से राजनीति विज्ञान में स्नातक भी किया हुआ है। इसके अलावा आप देखेंगे इग्नू से डिजास्टर मैनेजमेंट और ह्यूमन राइट्स में डिप्लोमा भी किया हुआ है। तभी आप समझ सकते हैं कि इतना लोगों का दर्द दिल जो भी समझते भी हैं लोगों को। इनकी एक पार्टी भी इन्होंने जिससे बनाई हुई है, जन अधिकार पार्टी इनकी पार्टी है। ठीक है, और इनकी अगर हम लोग राजनीतिक सफर की बात करें तो सबसे पहले आप देखेंगे सन 1990 की बात है कि ये मधेपुरा विधानसभा सीट से निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में चुनाव जीते थे। यानी कि पप्पू यादव 1990 में पहली बार विधायक बनते हैं। फिर आप देखेंगे कि 1991 में आपका लोकसभा चुनाव होता है और इसमें आप देखेंगे पूर्णिया से 10वीं लोकसभा के लिए ये चुनाव लड़ते हैं और लोकसभा सदस्य बनते हैं। 1991 की बात है। और जिसके बाद देखेंगे आप लोग की कई इन्होंने जीत हासिल की, जिसमें आप देखेंगे 1991 का हो, 1996 का हो, 1999 का हो, या फिर आप देखेंगे 2004 का हो, या फिर आप देखेंगे 2014 का हो। तो इतनी बार ये क्या हुए कि लोकसभा सदस्य चुने गए। लेकिन 2019 में आप देखेंगे कि पप्पू यादव की हार हुई थी, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। ठीक है, और एक लंबे समय तक ये लालू की जो पार्टी है ना राजद, इसके साथ भी जुड़े रहे। लेकिन 2015 में ये राजद से अलग हो जाते हैं और नई इन्होंने पार्टी बनाई, जन अधिकार पार्टी की नींव रखी। और कई लोग बताते रहते हैं कि ये काफ़ी दरिया दिल और बेबाक बयान के लिए अक्सर सुर्खियां बटोरते रहते हैं, और आप लोगों ने भी कई बार देखा होगा। ठीक है, एक इन पर विवाद भी काफ़ी एक चर्चा का विवाद कारण बना हुआ है। आपको मालूम होगा कि उन्नीस सौ अंठानवे में सीपीएम नेता थे अजीत सरकार, इनकी हत्या का आरोप पप्पू यादव पर लगाया जाता है, जिसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है और गिरफ्तारी के बाद सिक्किम जेल में रखा जाता है। तो उस समय भी कहा जाता है कि इनका ठाट वाट कुछ सिक्किम जेल में काफ़ी रहा है, चर्चा में भी रहा है। इस चर्चा के बाद आप देखेंगे कि इन्हें तिहाड़ जेल में रखा जाता है। तिहाड़ जेल में उस 2008 में विशेष सीबीआई अदालत ने पप्पू यादव और दंड दो अन्य को सीपीआई नेता अजीत सरकार की हत्या के आरोप में दोषी ठहरा दिया जाता है और इन्हें उम्र कैद की सजा सुनाई जाती है। लेकिन आप देखेंगे मई 2013 को पटना हाईकोर्ट ने पर्याप्त सबूत न होने की बात कहते हुए एक तरह से पप्पू यादव को जेल से रिहा कर दिया जाता है। और आप सभी लोग जानते भी होंगे कि जो भी आपकी न्यायालय हैं, जो भी आपकी अदालतें हैं, ये चलती हैं सबूत के आधार पर, और जब सबूत नहीं है आपके पास, अदालतों के पास, तो रिहा कर दिया जाता है। तो इनके साथ भी वैसा ही होता है, इन्हें रिहा कर दिया जाता है। ठीक है, अब इनकी लव स्टोरी की अगर हम बात करें तो ऐसा माना जाता है कि इनकी लव स्टोरी कोई फिल्मी दुनिया से कम बिल्कुल भी नहीं आकी जाती है। ऐसा कहते हैं कि जब पप्पू यादव उन्नीस सौ इक्यानवे में बांकीपुर जेल में बंद थे तो उस समय एक तरह से आप कह सकते हैं कि वहीं पास में कोई मैदान था और उसमें रंजीत रंजन के जो भाई थे बिक्की, इनसे पप्पू यादव की दोस्ती हो जाती है। और बताया जाता है कि पप्पू यादव को ये अपना परिवार का एल्बम दिखाते हैं बिक्की या बिक्की, और बिक्की के बाद आप देखेंगे कि बिक्की की बहन से मतलब उसमें फोटो में देखकर पप्पू यादव को प्यार हो जाता है। और इसके बाद ये भी माना जाता है कि कई बार पप्पू यादव उनके चक्कर लगाते रहते हैं रंजीत रंजन, जो उस समय इनकी जो भी लवर थी, और रंजीत रंजन कई बार रिजेक्ट भी कर देती हैं। लेकिन एंड में ये भी माना जाता है कि पप्पू यादव बड़े परेशान हो जाते हैं। इन्होंने एक किताब लिखी हुई है दोह द्रोहकाल का पथिक। इसमें बताया गया है कि रंजीत रंजन के कई बार इनकार करने से पप्पू यादव इतने परेशान हो जाते हैं कि नींद की कई सारी गोलियां खा लेते हैं और इनकी एक तरह से तबीयत बिगड़ जाती है। और इसके बाद पटना मेडिकल कॉलेज में अस्पताल में भर्ती कराया जाता है। और फिर आप समझ सकते हैं कि एक तरह से वही दुनिया है कि सामने वाले पर्सन को एक तरह से आप कह सकते हैं कि लगता है कि पप्पू प्यार करता है यादव, तो फिर इन दोनों की शादी होती है। और लास्ट में आप देख सकते हैं कि बड़ा इन्होंने पटना से लेकर आप देखेंगे दिल्ली, बहुत सारी जगह इन्होंने छानी की, मतलब उसके मतलब रंजीत रंजन के परिवार को मनाया जाए। लास्ट में आप देखेंगे कि परिवार मान जाता है और इन दोनों की शादी हो जाती है। और अभी भी आप देखेंगे कि इन्हीं के साथ वो नाम भी आप लोग जुड़ा हुआ है और आप देखते रहते हैं रंजीत रंजन का कई बार इंटरव्यू देखते रहते हैं। एक बड़ी बहादुर महिला एक तरह से अच्छे से बात करते हैं, खोलकर बात करती हैं, तो वही है ये, ठीक है। खैर यही है। देखिए अब पुराने बैकग्राउंड में जाना मुझे लगता है कि स्वाभाविक सी बात, कोई मतलब मतलब भी नहीं रहता है। अभी व्यक्ति किस तरह से काम कर रहा है ये ज़रूर मायने रखता है। और इसमें अगर अच्छे से आपको पढ़ना है तो इनकी किताब पढ़ सकते हैं और इसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम पर डाल देता हूँ, वहाँ से डाउनलोड करके आप लोग पढ़ते रहिए। इनकी लव स्टोरी किस क्या रहा है, कैसे मनाया गया है, ये भी आप लोगों की अगर दिलचस्पी हो तो पढ़ते रहना, ठीक है।